Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Priyanka. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं Faces Canada की ये eyeliner, magnetic eyeliner की रिव्यू। एंड ये है ब्लैक eyeliner. एंड आप इसका पैकेजिंग देख सकते हैं, ये इस तरीके की कार्डबोर्ड पैकेजिंग के साथ आती है। एंड यहाँ पे लिखा हुआ होता है Faces Canada एंड सामने भी लिखा हुआ होता है Faces Canada. एंड uh, ये है इसका लाइनर। एंड पीछे की साइड आप देख सकते हैं रेड कलर की। एंड इसकी जो पैकेजिंग है वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। एंड ये एक रेड कलर की पैकेजिंग के साथ आता है जो कि लाइनर में बहुत कम आ, दिखाई दे, देता है रेड कलर का पैकेजिंग। एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग। एंड इसका जो काजल मस्कारा भी है वो भी रेड कलर की पैकेजिंग पे ही आता है, जो कि बहुत अच्छा लगा मुझे। एंड दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है magnet eyes eyeliner Faces Canada. And यहाँ पे ये क्लेम करते हैं कि ये वाटर रेजिस्टेंट है एंड ये स्मच प्रूफ है। ये बिल्कुल वाटर रेजिस्टेंट है दोस्तों, मैंने इसे अप्लाई कर लिया है, मैंने इसे वाटर टेस्ट भी किया है, ये बिल्कुल टच से मस्त नहीं होता। गर्मियों के सीज़न पे आप अगर एक आ, ऐसा लाइनर लगाते हैं जो आपकी पसीने की वजह से आपकी आईज़ पे पूरा फैल जाता है तो वो चीज़ अच्छा नहीं लगता है। आपको उसके लिए एक वाटर रेजिस्टेंट लाइनर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। सो ये बिल्कुल वाटर रेजिस्टेंट लाइनर है। हाँ, इसे लगाने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा शाइनिंग लग रहा है मेरी eyeliner. मैं अभी इस वक्त ये लाइनर ही लगा के रखी हूँ अपने आईज़ पे एंड ये थोड़ा सा शाइन कर रहा है एकदम लिटिल बिट। अगर इस चीज़ से आपको प्रॉब्लम नहीं है तो आप बिल्कुल इसे लगा सकती हैं। अगर आपको शाइन लाइनर बिल्कुल पसंद नहीं है, एकदम मैट लाइनर पसंद है, तो मैं आपको एक हैक भी बताऊंगी। सो वीडियो लास्ट तक देखिएगा कि आप शाइनिंग लाइनर को कैसे मैट में कन्वर्ट कर सकती हैं। एंड दोस्तों ये लाइनर उतना भी शाइनिंग नहीं कर रहा है जैसे कि बहुत सारे लाइनर होते हैं शाइनिंग, ये उतना भी नहीं है, लेकिन मुझे बिल्कुल मैट लाइनर पसंद है तो मैं इसके लिए एक हैक, जुगाड़ू हैक मैं कर रही हूँ आजकल। एंड uh, ये जो eyeliner है ये मुझे बहुत अच्छा लगा एंड मैं इसे आपको ओपन करके दिखाती हूँ। एंड सबसे आ, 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 मैं पहले बता दूँ कि इसकी जो प्राइस है वो है वन नाइन्टी फाइव रुपीज़ इसका प्राइस लिया है। मैंने इसे पर्पल से ऑर्डर किया था, मैंने इसे आपको पर्पल हॉल पे भी दिखाया है। एंड ये आपको बाहर तो दो सौ बारह या तो फिर दो सौ पचास रुपये में ये आपको मिलेगा। एंड अफोर्डेबल ही लाइनर है, दो सौ पचास अगर आप लाइनर के लिए पे कर रहे हैं, वो भी waterproof लाइनर, तो बहुत ही अच्छी बात है। एंड ये है इसकी ब्रश टिप आप देख सकते हैं कितना फाइन इसका ब्रश टिप है। इससे आप लाइनर मतलब इजीली अपने आईज पे लगा सकती हैं। एंड आप चाहते हैं तो आप पतला से पतला, मोटा से मोटा लाइनर लगा सकती हैं इससे। एंड ये ब्रश के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी लाइनर किस तरीके से लगेगा दोस्तों। एंड अगर ब्रश अच्छा नहीं होना तो आपकी eyeliner फैल सकता है, आपकी आईज़ बिल्कुल ख़राब हो सकती है आईज़ की makeup. तो ये इसका ब्रश बहुत अच्छा है एंड बहुत अच्छा ये एक जेट ब्लैक कलर में इसका लाइनर है। मैं आपको इसका स्वैच दिखा देती हूँ। सो, आप देख सकते हैं ये एकदम ब्लैक जेट ब्लैक इसका कलर है। आ, मैंने एक से दो कोट ही लगाया है ब्रश से एंड ये मैं थोड़ा सा ड्राई होने दूंगी। एंड सबसे अच्छी जो पार्ट है इसकी वो है ये जल्दी ड्राई हो सबसे अच्छी पार्ट है इसकी कि ये जल्दी ड्राई हो जाती है, जेट ब्लैक कलर में है, वाटर प्रूफ है, स्मच प्रूफ है एंड इतनी कम प्राइस में इतना अच्छा लाइनर आपको मिल रहा है। तो दोस्तों इसे तो मैंने अपने हाथों में लगा लिया है, ये ड्राई हो जाए उसके बाद मैं आपके साथ इसका स्मच प्रूफ है कि नहीं ये एंड ये waterproof है कि नहीं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, टेस्ट करूँगी इसका वाटर टेस्ट। सो, दोस्तों ये जो लाइनर है ये पूरी तरीके से सूख गया है, ड्राई हो गया है एंड मैं आपको इसको स्मच करके दिखा रही हूँ। ये बिल्कुल स्मच नहीं हो रहा है, आप क्लोजली देख लीजिए, ये बिल्कुल स्मज नहीं हो रहा है। मैं बहुत टाइटली स्मच कर रही हूँ, जैसे कि लैक्मे के लाइनर हो या फिर कुछ भी और भी ब्रांड के लाइनर हो जो जल्दी स्मज हो जाते हैं थोड़ी सी टच करने से ही, ये बिल्कुल स्मज नहीं हुआ। एंड उसके बाद मैं इसका वाटर टेस्ट भी आपको करके दिखाती हूँ। सो, मैंने पानी ले लिया है एंड मैं थोड़ा सा अपने हाथों में पानी लेती हूँ एंड uh, आप देख सकते हैं कि इसको मैं वाटर uh, टेस्ट भी करके आपको दिखा रही हूँ। ये बिल्कुल वाटर से भी नहीं जा रहा है। सी सी ठीक है, ये बिल्कुल वाटर से भी नहीं जा रहा है। अगर आप बहुत ज़्यादा इसके साथ छेड़खानी करोगे वाटर लगा के तो ही ये रिमूव थोड़ा बहुत हो रहा है, ज़्यादा नहीं, ठीक है। एंड दोस्तों कल जब मैंने ये लाइनर रिमूव कर दिया अपने आँखों से तो ये ना पिल ऑफ मार्क्स जैसे आप उठा पिल ऑफ मार्क्स जैसा ये उठ रहा था एंड जैसे कि आंखों को ये बिल्कुल भी काला काला नहीं कर रहा है। ये इजीली आप अगर इसे ऐसे उठाओगे ना तो ये ऐसे उठ जाएगा, आप अगर वाटर से इसे रब करोगे तो। एंड लाइनर लगाने के बाद कोई अपने आंखों को आ, ऐसा नहीं करता है, ऐसे ऐसे रब नहीं करता है। तो दोस्तों मैंने इसको आपको सब कुछ बता दिया कि लाइनर कैसा है। एंड चलिए दोस्तों, मैं इसे आपको अपने आँखों में लगा के दिखाती हूँ।
सो, दोस्तों ये रहा eyeliner. मैंने पूरा makeup कर लिया है लेकिन लाइनर नहीं लगाया है। एंड आप देख सकते हैं एंड ये है मेरा eyeliner का पैकेजिंग। आप देख सकते हैं कितना क्यूट पैकेजिंग है इसका रेड कलर की। एंड ये है Faces Canada की magnetic eyeliner एंड ये है इसका ब्रश टिप। एंड इसका ब्रश मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत अच्छा इसका ब्रश है। एंड इसकी मदद से आप जैसे भी लाइनर लगाना पसंद करती हैं आप लगा सकती हैं। पतला से पतला, मोटा से मोटा आप लाइनर इससे ड्रॉ कर सकती हैं। एंड सबसे पहले मैं अपने आउटर भी से ही लाइनर को मैं ड्रॉ करना पसंद करती हूँ, विंग लाइनर। एंड मैं वहाँ से थोड़ा सा एक लाइन खींच रही हूँ एंड then मैं लाइनर को अप्लाई कर रही हूँ। एंड अच्छी तरीके से uh, मैं इसे फिल करूँगी। एंड कैमरा में थोड़ा सा लाइनर लगाना थोड़ा सा मुश्किल है। दोस्तों ये लाइनर आप रेनी सीज़न पे आराम से लगा के बाहर जा सकती हो। इससे अगर आपकी आइज़ पे पानी भी गिरता है ना तो ये बिल्कुल टस से मस नहीं होता है। एंड गर्मी के सीज़न में भी आपको अगर पसीना आता है, आपकी आईलिड अगर पसीने वाला हो जाता है तो भी ये टस से मस नहीं होता है। एंड मैंने लाइनर को अप्लाई कर लिया है, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत eyeliner है। एंड बहुत अच्छा लग रहा है मुझे लाइनर लगा के। So liner is my favourite and अगर आपकी फेवरेट हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
सो, आपने देखा कि मैंने इसे किस तरीके से अप्लाई किया। अब मैं इसका एक आपको हैक बताती हूँ। ये जो थोड़ा सा शाइन कर रहा है मेरी आँखों में, तो ये शाइनिंग आप किस तरीके से आ, मैट में कन्वर्ट कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी। एंड चलिए, उसके लिए आपको लगेगा एक मस्कारा एंड लगेगा एक ब्रश। एंड ब्रश और मस्कारा आप कहीं भी जाते हो तो आप कैरी करके लेके ही जाओगे, क्योंकि मस्कारा हम सबका फेवरेट होता है। एंड मस्कारा से ही हमारा आंखों की चार चांद लग जाते हैं। एंड ये जो मस्कारा है इसे आप पलकों के लगाने के बाद थोड़ा सा अपने ब्रश में ले लीजिए। एंड ये जो मस्कारा है ब्रश में आ गया। एंड ये जो शाइनिंग लाइनर है इसके ऊपर आप थोड़ा इस तरीके से आप डैब डैब करके थोड़ा सा लगा दीजिए। एंड आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मैट में कन्वर्ट हो गया है। आप ये वाला लाइनर देख सकते हैं, ये वाला लाइनर लाइनर देख सकते हैं। ये तरीके से आपकी जो लाइनर है ये बिल्कुल मैट हो जाएगी। एंड दोस्तों अगर आपको इस तरीके का पसंद है, शाइनिंग शाइन थोड़ा सा पसंद है तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। एंड ये है एक छोटा सा हैक। एंड ये रहा मेरा आज का Faces Canada लाइनर की रिव्यू। एंड अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो फिर लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा and please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। एंड मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। एंड ये लाइनर बहुत अच्छा है, इसे आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। एंड जो बिगिनर है, जिनको लाइनर लगाना उतना ज़्यादा आता नहीं है, उनके लिए ये लाइनर बेस्ट लाइनर है क्योंकि ये इसका जो ब्रश है इससे आप इजीली अपना लाइनर लगा सकती हैं। सो मुझे तो सो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। So bye guys.